Hello everyone, welcome back to NinjaPrep. This is Kapil Goyal. तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं टेंसर का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Kronecker delta. Kronecker delta tensor के अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। टेंसर में बहुत सारे हम जो ऑपरेशंस हैं वो देखेंगे जिनको हम Kronecker delta की हेल्प से सॉल्व करेंगे। वहाँ पर Kronecker delta का यूज़ भी होगा। तो आइए समझते हैं कि Kronecker delta है क्या और इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है। वीडियो को हम कंटिन्यू करें उसके पहले अगर आप लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। मेरे चैनल पर आपको ना सिर्फ बीएससी एमएससी के वीडियोस देखने को मिलेंगे, बीएससी एमएससी से रिलेटेड सब्जेक्ट्स के वीडियो देखने को मिलेंगे, बल्कि अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं IIT JAM, CSIR NET की, और अगर आप करियर गाइडेंस के लिए भी वीडियो सर्च कर रहे हैं कि कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, तो वो सीरीज़ भी बहुत जल्द ही आने वाली है। CUET के ऊपर तो मैंने बहुत लंबी चौड़ी काउंसलिंग की जो सीरीज़ है वो की थी और कई लोगों को उससे फ़ायदा भी हुआ था। तो अगर आप लोग भी प्रिपरेशन दे रहे, कर रहे हैं CUET PG 2023 के लिए, तो आप लोग भी ज्वाइन कर सकते हैं मेरा चैनल। फिलहाल बात करते हैं Kronecker delta की और आगे बात करेंगे कि आपको मेरे चैनल पर क्या मिल सकता है। चलिए साहब, तो Kronecker delta की अगर मैं बात करता हूँ तो Kronecker delta जो है ये एक डेल्टा फंक्शन है, एक ऑपरेटर है ये एक, जिसको हम इस तरह से शो करते हैं। मैंने सबस्क्रिप्ट में लिखा जे और सुपरस्क्रिप्ट में लिखा आई, ठीक है, ध्यान रखना। मैं इस तरह से इसको शो कर रहा हूँ, सबस्क्रिप्ट में लिख रहा हूँ जे और सुपरस्क्रिप्ट में लिख रहा हूँ आई। क्या लिख रहा हूँ? आई लिख रहा हूँ। अब ये जो डेल जे आई है ये यहाँ पर वैल्यू देता है वन यदि आई इक्वल्स टू है जे, और ये वैल्यू देता है जीरो यदि I is not equals to है जे। ये इसकी फिक्स वैल्यूज़ है। यदि आई और जे बराबर होगा, यानी कि ये सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट वाली चीज़ें बराबर होंगी, तो ये अपनी वैल्यू देगा वन, और अगर ये दोनों वैल्यू बराबर नहीं है तो ये अपनी वैल्यू देगा ज़ीरो। तो ये एक तरह से ऑपरेटर है, ऑपरेटर है यानी कि जो किसी फंक्शन की वैल्यू को चेंज कर देगा। लाइक डिफरेंशिएशन, जैसे एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करोगे एक्स के रेस्पेक्ट में तो टू एक्स आ जाएगा, तो वो उसने उसकी वैल्यू को चेंज कर दिया। जैसे फंक्शन है कोई function, let suppose four x square है और उस x की मैं कुछ वैल्यू रखता हूँ तो फंक्शन की वैल्यू क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो फंक्शन क्या करता है, वैल्यू को चेंज करता है। तो उसी तरह से ये एक ऑपरेटर है जो क्या करेगा, किसी भी फंक्शन की वैल्यू को क्या कर देता है, चेंज कर देता है, ठीक है। तो it is a operator, it is a operator, या ऐसा बोल सकते हो like a operator which changes the value of function, which changes the value of function. अब इस चीज़ को यार मैं है ना हिंदी में नहीं लिख रहा हूँ, हिंदी में नहीं लिख रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ तो वो सफिशिएंट है, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। जो भी लोग हिंदी मीडियम वाले हैं, अगर उनको लग रहा है कि मैं इंग्लिश में लिख रहा हूँ, तो इतनी भयंकर इंग्लिश नहीं है ये जिसको ना समझ पाओ तुम। तो मैंने यहाँ लिखा डेल आई जे या डेल जे आई बोल लो, और इक्वल्स टू वन है जब आई बराबर जे है, और जीरो है जब i is not equals to j है। ये नीचे वाला जो सफिक्स रहेगा, नीचे वाला जो सबस्क्रिप्ट में लिखा हुआ, जो नीचे लिखा होगा सबस्क्रिप्ट, ऊपर जो लिखा होगा सुपरस्क्रिप्ट, तो नीचे जो लिखा है उसको हम बोलेंगे डमी सफिक्स। क्या बोलेंगे? डमी सफिक्स। और ये डमी सफिक्स अपनी वैल्यू को चेंज कर करेगा, ठीक है, अपनी वैल्यू को क्या करेगा? चेंज करेगा। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो जैसे पार्शियल डिफरेंशिएशन की मैं बात करता हूँ, ठीक है, किस, किसकी बात करूँ? पार्शियल डिफरेंशिएशन। तो पार्शियल डिफरेंशिएशन में क्या होता है, दो वेरिएबल होते हैं। मान लो एक वेरिएबल है y और एक है x, तो y का तो y भी वेरिएबल है और x भी वेरिएबल है। तो del y upon del x करूँगा तो क्या आएगा? जीरो आएगा। और यदि del x upon del x करूँगा तो क्या आएगा? वन आएगा, ठीक है। तो आप इसको ऐसे ही समझ लो कि यदि i और j बराबर है तो इसने अपनी वैल्यू दे दी वन, और ये बराबर नहीं है तो जीरो है। कैसे भाई? अगर आप इसको ऐसे लिख दो del x i upon del x i, यानी कि जे की वैल्यू हो गई वन, तो ये हो गया वन। और आप ऐसे लिख रहे हो y को आई लिख रहे हो और जो ये जे है इसको आप लिख रहे हो डेल एक्स जे, तो अब ये दोनों अलग अलग हो गए, ऊपर वाला y बन गया और नीचे वाला x बन गया, तो ये अलग अलग वेरिएबल हो गए, तो ये आ गया जीरो। तो आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, पर ऐसा आप इसका सॉल्यूशन नहीं बनाओगे समझने के लिए। तो कुल मिलाकर मैं ये कह रहा हूँ कि आप जो ये डेल आई जे है, डेल जे आई या आई जे, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो डेल एक्स आई और डेल एक्स जे, है ना। ये भी एक उसको लिखने का तरीका हो गया। तो यहाँ तक बच्चों समझ में आ गई है बात, तो कमेंट करके बताओ कि समझ में आ गया, और नहीं आया है तो क्या समझ में नहीं आया वो बताओ, ठीक है। हाँ, मैं बात कर रहा था मेरे चैनल पर आपको क्या देखने को मिलेगा, तो अभी तो ज़्यादातर जो लेक्चर्स हैं वो फिजिक्स के देखने को मिलेंगे। थोड़े बहुत फिजिक्स के लेक्चर कंप्लीट हो जाने दो, उसके बाद मैथ्स की भी सीरीज़ चालू करेंगे और जल्दी ही जूलॉजी और बॉटनी और केमिस्ट्री वो भी लाएंगे। तो जो भी लोग टेलीग्राम चैनल्स से जुड़े हुए हैं, अलग-अलग टेलीग्राम चैनल जो हैं जो स्क्रीन पर चल भी रहे हैं, bsc 1st year के लिए, बीएससी बीएड भी बोल लो आप उसको, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, इसी तरह से एमएससी में सिर्फ अभी फिजिक्स के लिए है, तो एमएससी में बाकी के लिए लाएंगे धीरे धीरे, टाइम लगता है थोड़ा सा। तो आप लोग जल्दी से जुड़ते जाइए, आप लोगों के लिए यूज़फुल है ही। और अपने जो भी साथी हैं, अपने जो भी कलीग्स हैं, जो भी आपके साथ पढ़ते हैं, उनको भी बताइए इस चैनल के बारे में भी और टेलीग्राम चैनल्स के बारे में भी। चलिए भाई अब आगे बात करते हैं। तो मैंने कहा कि इसको आप पार्शियल डिफ्रेंशिएशन के फंडा से समझ के, कॉन्सेप्ट से समझ के इस चीज़ को आप क्लियर कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई कि Kronecker delta है क्या और ये अपनी वैल्यू को कैसे दे रहा है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी जो प्रॉपर्टीज़ है वो क्या प्रॉपर्टीज़ होती है, यानी कि जो फंक्शन किसी क्वेश्चन के अंदर ये वैल्यू आ गई तो आप इसको कैसे डायरेक्ट वैल्यू यूज़ करके लिखोगे। यहाँ पर मैंने कुछ प्रॉपर्टीज़ लिखी हुई है, फिर हम इनको एक्सप्लेन करेंगे कि ऐसा क्यों है। देखो जैसे सबसे पहला लिखा है डेल आई आई और यहाँ लिखा है एन लिखा है।
अब ये एन कैसा आया? मैंने आपको बोला ये नीचे वाला जो है, नीचे वाला ये जिसको आप सबस्क्रिप्ट बोल रहे हो, ये क्या है? ये है डमी सफिक्स, यानी कि अपनी वैल्यू को क्या करेगा, चेंज करेगा। और इसकी वैल्यू वन से लेकर और कहाँ तक चलेगी, एन तक चलेगी। अगर आप एन तक की बात कर रहे हो तो कहाँ तक चलेगी, एन तक चलेगी। तो अगर इस चीज़ को मैं ऐसे लिखूँ, डेल वन आई प्लस ऊपर वाला फिक्स रहेगा, डेल टू आई, ठीक है, फिर डेल थ्री आई। अब देखो नीचे भी आई है और ऊपर भी आई है, है ना, नीचे भी आई है और ऊपर आई भी आई है, दोनों अगर नीचे वाला चेंज हो रहा है तो ऊपर वाला भी चेंज होगा। अगर नीचे जे होता तो सिर्फ जे चेंज करता। अब नीचे भी आई लिखा है, ऊपर भी आई लिखा है, तो अगर नीचे वाले ने अपनी वैल्यू एक करी है तो ऊपर वाला भी अपनी वैल्यू कितनी करेगा, एक करेगा। अब मैं इसको रेड से कर देता हूँ एक। ऊपर वाला यहाँ पे नीचे वाला दो कर रहा है तो अपनी वैल्यू ऊपर वाला भी कितनी करेगा, तीन। ये तीन कर रहा है तो ये भी कितनी करेगा, तीन। इसी तरह से इसके आगे के टर्म्स क्या बनेंगे, डेल फोर फोर, फिर डेल फाइव फाइव, और ये कहाँ तक जाएगी, ये जाएगी एन तक, डेल एन एन। तो हमने अभी अभी बात की कि अगर आई और जे बराबर हो रहे हैं तो ये अपनी वैल्यू क्या दे रहा है, वन दे रहा है। तो वन दे रहा है तो यहाँ पर ये वैल्यू क्या बनेगी, वन। तो ये लगभग सारी वैल्यू क्या बनेगी, one plus one plus one plus one plus and कहाँ तक जाएगी, एन तक जाएगी। टोटल जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, एन हो जाएगा। टोटल जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, एन हो जाएगा। समझ में आ गई होगी प्रॉपर्टी बहुत आसानी से, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी देखें, दूसरी प्रॉपर्टी में यदि मैंने इसको किसी टेंसर से मल्टीप्लाई किया, अब ये जो लिखा हुआ है ये टेंसर लिखा हुआ है। अब टेंसर मैंने अभी तक पढ़ाया नहीं है, इसके आगे वाले लेक्चर में जस्ट मैं उसकी बात करूंगा। Kronecker delta का उसका यूज़ है तो उसके पहले मैंने आपको सोचा कि Kronecker delta पढ़ा दिया जाए। तो देखो, तो ये किसी फंक्शन की वैल्यू को भी क्या कर देगा, चेंज कर देगा। कैसे करेगा, सब्सटीट्यूट कैसे करेगा वो देख लेते हैं। यहाँ लिखा है Kronecker delta आई और ये लिखा है जे और यहाँ लिखा है आई और ये ए जे के है और ये बन गया ए आई के। देखो अब ये कैसे हुआ, मैंने कहा नीचे वाला जो है वो डमी सफिक्स है, ये अपनी वैल्यू को चेंज करेगा। तो डेल जे की वैल्यू पहले वन और यहाँ पर आई लिखा हुआ है। अब यहाँ जे लिख, जे की वैल्यू चेंज होगी तो यहाँ पर भी होगी, तो यहाँ बनेगा ए वन के प्लस, यहाँ पे लिखा मैंने टू, यहाँ पर आई का आई रहेगा, यहाँ पर क्या हो गया ए टू के। तो ये वैसे ऐसे वैल्यू आगे बढ़ेगी। एक जे की वैल्यू वो भी आएगी जब जे किसके बराबर पहुंचेगा, आई के बराबर। तो जे जब आई के बराबर पहुंचेगा तो यहाँ पर भी क्या बना आई, यहाँ पर भी आई, और यहाँ क्या बनेगा आई, और यहाँ क्या बनेगा आई। फिर ऐसे ही आगे बढ़ेगी जे की वैल्यू, तो जे की वैल्यू क्या होगी, एक एन होगी, और यहाँ पर क्या आई रहेगा, यहाँ पर क्या होगा ए होगा, यहाँ पर क्या होगा एन, और यहाँ पर के। तो आई जे अगर बराबर नहीं है तो सारी वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो। तो यहाँ पर ये क्या होगा जीरो होगा, क्योंकि ये दोनों बराबर नहीं है। ये भी क्या होगा जीरो, ये भी क्या हो जाएगा जीरो। पर यहाँ देखो आई और यहाँ पर भी आई, तो इसने अपनी वैल्यू क्या दे दी, इसने दे दी वन।
तो सिर्फ और सिर्फ क्या आंसर रह गया, ए आई के। तो सिर्फ और सिर्फ आंसर क्या रह गया, ए आई के। तो इसका मतलब अगर जे आई लिखा है, जे आई, यहाँ पर भी जे है और यहाँ पर भी जे है, तो जो फाइनल आंसर आ गया, जो टेंसर क्वांटिटी बन गई वो क्या बन गई, ए आई के। क्या बन गई, ए आई के। समझ में आ गया है। आगे बात करते हैं। आगे बात करें तो हमारे पास कोई Kronecker delta इस तरह से लिखा हुआ है, डेल जे आई और यहाँ लिखा है के जे। तो इसका आंसर देखो आप सब्सटीट्यूट होकर क्या बन गया, के आई बन गया। अब ये कैसे बना वो देखते हैं। अच्छा देखो, अब यहाँ पर दो लिखने में लग रहा है दो Kronecker delta है और दोनों में हमें डमी सफिक्स की वैल्यू को वेरिएबल नहीं कराना है। जहाँ पर आई जे चल रहे हो, क्या चल रहे हो, आई जे चल रहे हो, वहीं पर केवल हमें उसको Kronecker delta कंसिडर करना है, बाकी को Kronecker delta कंसिडर नहीं करना है। कहने का मतलब नीचे वाले की वैल्यू एक, तो यहाँ पर आई, यहाँ पर के का के और यहाँ पर जे है तो यहाँ पर भी जे, तो इसने भी वैल्यू चेंज करी। फिर डेल, यहाँ पर वैल्यू दो, यहाँ पर आई, यहाँ पर डेल, यहाँ दो तो यहाँ के, फिर आगे वैल्यू बढ़ी तो एक वैल्यू ऐसी भी आएगी जब जे की वैल्यू किसके बराबर होगी, आई के बराबर होगी। तो डेल आई, यहाँ पर भी कितना होगा आई, यहाँ पर डेल, यहाँ पर भी कितना होगा आई, और यहाँ पर के। ठीक है, फिर ये आगे वैल्यू बढ़ेगी, ये वैल्यू कहाँ पहुँचेगी, एन, ये आई, ये एन और ये के। तो ये सब ज़ीरो, ये ज़ीरो, ये यहाँ पर देखो क्या वैल्यू दे गया वापस से एक, और ये सब क्या ज़ीरो। तो यहाँ बच क्या गया, यहाँ बच गया डेल के और ये आई, और यही आंसर आ रहा है। यहाँ पर जे है, जे यहाँ पर जे है, तो आंसर क्या बच गया, डेल आई के, ये आंसर बच गया। ठीक है, अब ये वाला देखो आप लास्ट, यहाँ पर देखो सेम यही प्रॉपर्टी यूज हो रही है जो ऊपर वाली है। यहाँ लिखा है डेल जे आई, यहाँ लिखा है डेल जे आई, तो जे यहाँ पर है, यहाँ पर भी जे था, जे था, तो यहाँ पर आंसर क्या बना, डेल आई के। तो यहाँ पर जे है, जे है, तो यहाँ क्या बनेगा, यहाँ बनेगा डेल आई और आई, और डेल आई आई, इसका आंसर आपने देखा क्या आया है, एन आया है, तो इसका आंसर कितना आ गया, एन आ गया। क्या आंसर आ गया, एन आंसर आ गया। ठीक है ना, तो ये इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हो गई Kronecker delta की। तो मेरी समझ में आपको बहुत आसानी से ये समझ में आ गया होगा, इसमें कोई भी ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है जो आप नहीं समझ पाए हो। बहुत सिंपल मैथमेटिकल फंक्शन था जिसको मैंने बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश भी की है। अगर आप लोग लेक्चर को देख रहे हैं, वीडियो को देख रहे हैं और कंटेंट को पसंद कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा हो सकता है उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक जो चैनल पर वीडियोज़ आ रहे हैं वो मोस्टली फिजिक्स से रिलेटेड हैं। जल्दी ही जल्दी ही यानी कि आठ आठ दस दिन बाद से पहले मैथ्स के वीडियो आएंगे, देन उसके बाद केमिस्ट्री एंड अदर सब्जेक्ट्स के वीडियो आएंगे। पर फिजिक्स के बाद पहले मैथ्स के आएंगे, बाद में थोड़ा केमिस्ट्री के और फिर किसके, जूलॉजी और बॉटनी के आपके वीडियो आने स्टार्ट होंगे। बाकी जो हायर एग्ज़ाम्स हैं जैसे कि CSIR NET है, IIT JAM है, गेट है, उनके लिए अभी हमारे जो चैनल पे अवेलेबल वीडियोज़ हैं वो केवल फिजिक्स के वीडियोज़ अवेलेबल हैं। तो अगर आप उसकी भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये चैनल जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। टेलीग्राम जो लिंक्स हैं वो मैंने यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं, वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं क्योंकि उनके ऊपर नोट्स पड़े हुए हैं आपके सभी सब्जेक्ट्स के, चाहे वो मैथ्स के हों, चाहे वो केमिस्ट्री के हों, चाहे वो जूलॉजी के हों और चाहे वो आपके बॉटनी के हों, किसी भी सब्जेक्ट के हों, वो सारे नोट्स मिलेंगे, चाहे वो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर में किसी भी ईयर में हो। अगर आप एमएससी से फ़िज़िक्स कर रहे हैं तो Msc physics के लिए भी आपको चैनल का जो लिंक है टेलीग्राम का वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, उसको फॉलो करके।